दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे महाराणा प्रताप जी ने चेतक को ही क्यों अपना सवारी चुना तथा चेतक में ऐसी कौन सी खासियत थी जिसके वजह से चेतक ही महाराणा प्रताप के सबसे प्रिय घोड़ा था तथा चेतक महाराणा प्रताप जी को कहां मिला। तो इसी विषय को आज पूरे विस्तार से जानेंगे, तो बने रहिए इस वीडियो में अंत तक। चेतक सफेद रंग का सुनहरे नीले रंग मिश्रित एक काठियावाड़ी नस्ल का घोड़ा था। चेतक का जन्म गुजरात में चोटीलाख के पास भेमोरा नाम के गांव में हुआ था और खोड़ गांव के दंती शाखा के एक चारण ने भेमोरा के एक व्यापारी के पास से तीन काठियावाड़ी नस्ल के घोड़े खरीदे थे। चारण व्यापारी ने इन तीनों काठियावाड़ी नस्ल के घोड़ों को चेतक, त्राटक और अटक को अच्छे से प्रशिक्षित किया और प्रशिक्षण के बाद उन्हें लेकर मारवाड़ आया। चारण व्यापारी द्वारा अधिक कीमत लगाने के कारण मारवाड़ में इन तीनों घोड़ों को किसी ने भी नहीं खरीदा। तब अंतिम में चारण व्यापारी मेवाड़ की तरफ बढ़ा और महाराणा प्रताप के पास जा पहुंचा। चारण व्यापारी घोड़े की नस्ल एवं उनकी वफादारी बताते हुए घोड़े को खरीदने के लिए आग्रह किया महाराणा प्रताप जी से। अनजान व्यापारी होने के कारण महाराणा प्रताप का मन नहीं था कि उस व्यापारी से वो तीनों घोड़े खरीदें, लेकिन बार-बार आग्रह करने के कारण तथा घोड़ों को स्वामी भक्त बतलाने के कारण व्यापारी से उन घोड़ों का स्वामी भक्त होने का प्रमाण मांगा। तब चारण व्यापारी ने तीन घोड़ों में से एक घोड़ा अटक के चारों पैर में पिघला हुआ कांच डाल दिया ताकि घोड़ा वहां से हिल तक ना सके और पैर जम जाए। फिर वो व्यापारी कुछ दूर जाकर छिपकर ऐसी आवाज़ें निकाली जैसे उस घोड़े का मालिक किसी मुसीबत में हो। अपनी मालिक की आवाज़ सुनते ही अटक घोड़ा अपने मालिक को बचाने के लिए ऐसा छलांग मारा, उस घोड़ा का चारों पैर उखड़ गया और धड़ जाकर बहुत दूर में गिरा। ये सब देखकर महाराणा प्रताप के आंख में आंसू आ गए और पश्चाताप भी बहुत किया तथा उस व्यापारी से बाकी दो घोड़े चेतक और त्राटक खरीद लिए।
तथा अटक के भी पैसे दे दिए। चेतक को महाराणा प्रताप ने अपने पास रखा तथा त्राटक को महाराणा प्रताप ने अपने भाई शक्ति सिंह को दे दिया। उसी चेतक ने महाराणा प्रताप जी के लिए चेतक ने अपना सर्वोच्च बलिदान दिया। महाराणा प्रताप जी और चेतक की गाथाएं आज भी इतिहास के सुनहरे पन्नों में लिखा है। दोस्तों, मिलते हैं ऐसे ही और ऐतिहासिक वीडियो के साथ।